हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI zero nine lesson four भारतीय राष्ट्रवाद पर परिप्रेक्ष्य टू पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले जो मैंने लेसन थ्री करवाया था उसके अंदर में हमने पढ़ा था भारतीय राष्ट्रवाद पर परिप्रेक्ष्य वन, जिसके अंदर में हम तीन तरह के दृष्टिकोण पढ़े थे और उन तीनों दृष्टिकोण के अनुसार भारतीय राष्ट्रवाद किस प्रकार का है ये हमने जाना था। वो दृष्टिकोण क्या थे? तो राष्ट्रवादी दृष्टिकोण, मार्क्सवादी दृष्टिकोण और उपनिवेशवादी दृष्टिकोण। इन तीनों दृष्टिकोण के अनुसार भारतीय राष्ट्रवाद किस प्रकार का है ये हमने स्टडी किया था। आज के इस वीडियो के अंदर में हम दोबारा से तीन अलग अलग तरह के टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम पढ़ेंगे कैम्ब्रिज स्कूल, सबाल्टर्न पत्रिका और कुछ अन्य इतिहासकारों के दृष्टिकोण, और इन तीनों के अनुसार भारतीय राष्ट्रवाद किस प्रकार का है इसकी हम चर्चा करेंगे। दोस्तों, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, वीडियो इंपॉर्टेंट है और इससे पहले वाला जो लेसन था वो भी इंपॉर्टेंट था। और ऑलमोस्ट MA History की अगर आप बात करो तो MA History के जितने भी आप बुक्स हैं, आपके पास सब्जेक्ट्स हैं, सभी के लेसन्स एक दूसरे से इंटरलिंक है। अगर आप एक भी लेसन स्किप करते हो तो अगला लेसन समझ में नहीं आएगा। तो मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि इस लेसन फोर की वीडियो देखने से पहले लेसन की थ्री वीडियो जरूर देख लें, जिससे आपको ये लेसन भी समझ में आए। ठीक है, अगर आपको भारतीय राष्ट्रवाद के राष्ट्रवादी, मार्क्सवादी और उपनिवेशवादी अगर विचारधारा समझ में आ गई तब आप ये जरूर समझ जाओगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट ये रहेगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, उससे हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है और अच्छे से हम वर्क कर पाते हैं। साथ साथ ही लेक्चर बेस्ड वीडियो होने वाली है तो अपनी नोटबुक साथ में लेकर बैठें। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूं भारतीय इतिहास के बारे में, तो भारतीय इतिहास का कोई मुख्य स्रोत नहीं है, ठीक है, कोई रिसोर्स नहीं रहा है मेन कि हाँ इस इतिहासकार ने भारतीय इतिहास को लिखा है। भारतीय के जो लोग थे उन्होंने भारत के इतिहास को लिखने में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं दिखाई है। अगर आप वही अमेरिका के इतिहास पढ़ते हो, ब्रिटेन का इतिहास पढ़ते हो, तो वहाँ के जो कोर जो लोग थे, मुख्य जो लोग थे, मुख्य तबका जो था, उसने आगे बढ़कर वहाँ के इतिहास को लिखा। पर हमारे इतिहास का जो मुख्य स्रोत हम लेके चलते हैं वो राष्ट्रवादी इतिहासकार जो रहे उनको हम लेके चलते हैं, उपनिवेशवादी इतिहासकार रहे जो उनका हम लेके चलते हैं, मार्क्सवादी के जो विचारधारा थे उनको हम पढ़ते हैं, ठीक है, उनके आधार पर हम भारतीय राष्ट्रवाद को तैयार करते हैं। वहीं पर हम कैम्ब्रिज स्कूल, सबाल्टर्न अध्ययन और अन्य कुछ इतिहासकारों के दृष्टिकोण को भी सोर्स के तौर पर ट्रीट करते हैं। अब दोस्तों मैं कैम्ब्रिज स्कूल के बारे में डिटेल में बताऊं, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है कि भारतीय राष्ट्रवाद के बारे में कैम्ब्रिज स्कूल ने क्या कहा, उसकी क्या विचारधारा थी, उसको बताइए। ठीक है, इस तरह से बनता है। तो अब कैम्ब्रिज स्कूल की अगर मैं बात करूं तो कैम्ब्रिज स्कूलों के जो विचारधारा था वो औपनिवेशिक विचारधारा से काफ़ी हद तक मिलते थे। ठीक है, वो औपनिवेशिक विचारधारा के सपोर्ट में बोलते थे। ठीक है, औपनिवेशिक विचारधारा के सपोर्ट में बोलते हुए नजर आए। उन्होंने मार्क्सवादी और राष्ट्रवादी की विचारधारा का विपरीत मतलब तथ्य को प्रस्तुत किया। जो भी उनके मार्क्सवादी और विचारधारा थे उनको अपोज किया उन्होंने सिंपली। ठीक है, कैम्ब्रिज स्कूल ने क्या कहा, मार्क्सवादी और राष्ट्रवादी के जो भी तथ्य थे उनको नकारा। ठीक है, अब राष्ट्रवादी और मार्क्सवादी के तथ्य क्या थे? जैसे राष्ट्रवादी लोग कहते थे कि भारत के अंदर में जो एकता है वो मौजूद थी, पर कैम्ब्रिज स्कूल और उपनिवेशिक जो विचारधारा था वो इस बात को नकारता था कि भारत के अंदर में एकता है, ठीक है। औपनिवेशिक शासन का ये कहना था कि भारत के अंदर में जो एकता स्थापित की गई है वो औपनिवेशिक सरकार की देन है, वो ये मानता था, ठीक है। जो भारत के अंदर में एकता स्थापित हुई है वो औपनिवेशिक सरकार की देन है, ये मानता था। और कैम्ब्रिज स्कूल ने भी इसको सपोर्ट किया। साथ साथ के अंदर में जो राष्ट्रवाद की भावना है, ठीक है, राष्ट्रवाद और मार्क्सवादी जो विचारक थे वो ये मानते थे कि भारत के अंदर में राष्ट्रवाद की भावना सन 2000 से भी पहले से, मतलब 2000 साल पुराना राष्ट्रवाद की भावना है, आप तो अब आए हो, 2000 साल पुराना हमारा राष्ट्रवाद की भावना है। ये राष्ट्रवाद और जो मार्क्सवादी लोग थे इसको सपोर्ट करते थे, पर कैम्ब्रिज स्कूल और औपनिवेशिक ने इसको नकारा, ठीक है। इस तरह से उनके तथ्यों को नकारा गया। औपनिवेशिक जो एशिया और अफ्रीका के जो जो मतलब जैसे ब्रिटेन ने क्या किया, कई सारे देशों को, ठीक है, यूरोप के देशों ने गुलाम बनाया, उपनिवेशिक बनाया, अपना उपनिवेश बनाया, ठीक है। तो यहाँ पे ये कहा जाता है कि एशिया और अफ्रीका के अंदर में जो भी उपनिवेश बने, गरीब और पिछड़े देश जो उपनिवेश बने, उसका सबसे बड़ा रीजन कैम्ब्रिज स्कूल ये बताता है कि सत्ता तंत्र की राजनीतिक कमजोरी। सत्ता तंत्र की राजनीतिक कमजोरी क्या होता है, ठीक है, सत्ता तंत्र की राजनीतिक कमजोरी का अर्थ क्या होता है कि एकता का अभाव होना, ठीक है। एकता नहीं था लोगों के अंदर में, जो राजा थे वहां के एक नहीं थे, ठीक है। अब अगर किसी एक राजा पे आक्रमण हो रहा है तो दूसरा वाला राजा सोचता था अबे यार उस पर आक्रमण हो रहा है ना, मैं क्यों दूसरे के फटे में टांग अड़ाऊं, ठीक है। तो सिंपल सा लॉजिक ये रहता था, ठीक है। उसका हो रहा है वो समझेगा, ठीक है। अगर वो हेल्प ही मांग रहा है ना, वो कह भी रहा है कि कल तुम्हारे ऊपर भी हो सकता है, कह रहा है यार कल का कल देखेंगे ना, आज तो मुझे जीने दे सही से, तेरे कारण मैं अपना क्यों लड़ाई लूँ, ठीक। इस तरह से चीज़ें चलती थी और इसी के कारण से भारत 200 सालों तक अंग्रेजों का गुलाम रहा। इवन दो यहाँ पे पीछे वाले जो लेसन मैंने करवाया था उसके अंदर मैंने ये भी बताया था कि उपनिवेशिक इतिहासकारों ने ये भी बोला कि यहाँ पर आप अगर ये सोच रहे हो कि हमने आपको गुलाम बना दिया तो ये गलत है, क्योंकि हमने आपको आकर अकल दी है, इच्छा दी है, बुद्धि दी है, ठीक है। ये उपनिवेशिक शासक, उपनिवेशिक दृष्टिकोण में ये कहा गया। क्यों? क्योंकि आपके अंदर में एकता नहीं थी, हमने एकता दिखी दी दी। आपके अंदर में राष्ट्रवाद नहीं था, हमने राष्ट्रवाद की भावना आपके अंदर में जागृत करी, ठीक है। ये बोलते हैं। साथ साथ में कहते हैं आप आज थोड़ी ना गुलाम बने हो, आपको तो पता नहीं कितने सालों से कभी मुगलों के, कभी अफगानियों के, कभी किसी के, कभी किसी के आप कष्टों को सहते आ रहे हो, गुलाम बनते जा रहे हो, ठीक है। हम तो उसको कंटिन्यू कर रहे हैं बस, ठीक है। ये उन्होंने बोला और इस बात का रियल फैक्ट है दोस्तों, ये सच में ऐसा है, ठीक है। अगर आप सही से डिटेल में स्टडी करो तो सच में ऐसा चीज़ें आपको दिखेंगी, ठीक है। आगे मैं बात करूं तो वो कैम्ब्रिज स्कूल के एक इतिहासकार आते हैं जिनका नाम होता है अनिल सील, अनिल अनिल सील, ठीक है, अनिल सील करके आते हैं। ये भी कुछ अपनी टिप्पणी करते हैं भारतीय इतिहास को लेकर, ठीक है, जिसमें कहते हैं कि अंग्रेजी शिक्षा में नया मध्यम वर्ग का उत्पन्न हुआ, ठीक है। अंग्रेजी जो शिक्षा थी उसके कारण से एक नया वर्ग उत्पन्न हुआ जिसका नाम दिया गया मध्यम वर्ग, ठीक है, मध्यम वर्ग की उत्पत्ति हुई, ठीक है। और मध्यम वर्ग के जो जो था उसने राजनीतिक प्रतिनिधित्व का निर्णय लिया, ठीक है, और भारत के अंदर में राष्ट्रवाद, एक्टिव राष्ट्रवाद के अंदर में उसने राजनीतिक प्रतिनिधित्व किया, ठीक है, ये मानना था अनिल सील का। साथ साथ में वो कहते थे अंग्रेजों ने विश्वविद्यालय जैसी संस्थाओं में महत्वपूर्ण पद दिया, ठीक है, इन मध्यम वर्गों को।
साथ साथ में उन्होंने ये बोला कि भारतीय और अंग्रेजी शासन के अंदर में कोई टकराव नहीं था। जो मेन कोर भारतीय था, कोर भारतीय मतलब क्या, जो मुख्य जो भारत के लोग थे उनका अंग्रेजों से कभी भी डायरेक्ट कोई टकराव हुआ ही नहीं, ये मानना था अनिल सील का। और जो टकराव था भी तो किसका टकराव था, तो मुख्य अंतर्विरोधी भारतीय, जो मेन जो भारत के जो लोग थे, जो अंतर्विरोधी थे, जो विरोध कर रहे थे अंग्रेजों का, उनके बीच में था टकराव और शिक्षित कुलीन मध्यम वर्गों के बीच में टकराव रहा, ये मानना था। कैसे, जैसे मान लो जमींदार हो गए, साहूकार हो गए, ठीक है, उनका वो एक तरह से शिक्षित और कुलीन वर्ग में आते थे और मुख्य अंतर्विरोधी जो कोर भारतीय थे उन दोनों के बीच में आपस में टकराव था, ठीक है, ये माना। कभी भी अंग्रेजों का टकराव था ही नहीं डायरेक्टली, उन्होंने ये मानकर चलते हैं अनिल सील। कैसे, इसका भी अगर एग्जाम्पल की मैं बात करूँ, जैसे अंग्रेज आए तो अंग्रेजों के आने से कई सारी नीतियां ऐसी थी जहां पर जमींदार जो थे, साहूकार थे, उनके अंदर में पावर्स बहुत आ गई, ठीक है, पावर्स आई, उसने उसका बहुत ज़्यादा मिसयूज किया, ठीक है, और जो गरीब तबका था, मध्यम तबका था, उसको बहुत ज़्यादा दबाया, ठीक है। उसके कारण से यहाँ पे अनिल सील ये कहते हैं कि जो टकराव जैसी स्थिति थी ना, तो उन दो तबकों के बीच में थी, अंग्रेजों का कहीं वहां पे पार्टिसिपेशन था ही नहीं, ठीक है, ये मानकर चलते हैं। और कोर भारतीयों का कभी भी अंग्रेजों से कोई लेना देना था ही नहीं, ये भी अनिल सील कहते हैं, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूं तो भारतीय राष्ट्रवाद पर कुलीनों पर आधारित धारणात्मक व्यवस्था थी। जो भारतीय राष्ट्रवाद जिसको हम स्टडी कर रहे हैं अभी, वो क्या थी, कुलीनों पर आधारित एक धारणात्मक धारणा थी बनी हुई थी, उसकी व्यवस्था थी, बस ये मानकर अनिल सील चलते हैं। आगे मैं बात करूं तो असहयोग आंदोलन, सवज्ञा सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो जैसे जो आंदोलन थे वो प्रतिद्वंदता, कॉम्पिटिटिव एक तरह के संघर्ष था और उससे ज्यादा कुछ नहीं था, अनिल सील ये बोलते थे। मतलब एक तरह कॉम्पिटिशन का दौर चला था, तो उसने ये किया तो मैं ये करूंगा, ठीक है, तो इस तरह से चीजें चल रही थी, उसको यहाँ पे अनिल सील ने कैम्ब्रिज स्कूल के दृष्टिकोण के अनुसार दर्शाया है, ठीक है। यहाँ पे कैम्ब्रिज स्कूल भी आगे चलकर ये कहता है कि भारतीय उपमहाद्वीप में जो परिवर्तन का प्रथम और महत्वपूर्ण जो चालक था, जो ड्राइवर था, मेन जो सोर्स था, जो परिवर्तन लाया, जिसने परिवर्तन लाने वाला जो था, वो औपनिवेशिक सरकार थी, ये कैम्ब्रिज स्कूल मानता है, ठीक है। किस तरह का परिवर्तन, भारत के अंदर में एकता स्थापित करना, ठीक है, जो भारत के अंदर में एकता आई, ठीक है, वो किसके कारण से आई, औपनिवेशिक सत्ता के कारण से आई, ठीक है। भारत के अंदर में जो राष्ट्रवाद की भावना आई किसके कारण से आई, इस एक औपनिवेशिक सत्ता के कारण से आई, ठीक है। भारत के अंदर में जो जागरूकता आई किसके कारण से आई, इसके अंदर से आई। भारत के अंदर में नया मध्यम वर्ग का उत्पत्ति हुआ किसके कारण से हुआ, औपनिवेशिक कारण से हुआ। ये कैम्ब्रिज स्कूल का कहना था कि जो नया चालक था, जो महत्वपूर्ण था, जो भारत को ड्राइव कर रहा था, ले जा रहा था जिस दिशा में, वो कहीं ना कहीं औपनिवेशिक सरकार थी, ये कैम्ब्रिज स्कूल का मानना था, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पर हमने कैम्ब्रिज स्कूल के बारे में पढ़ा। अब हम बात करते हैं सबाल्टर्न अध्ययन के बारे में, इंपॉर्टेंट है ये भी, फटाफट इसको रफ करते हैं पहले, फिर इसके बारे में हम सबाल्टर्न अध्ययन के बारे में पढ़ते हैं।
सबाल्टर्न क्या एक पत्रिका है, ठीक है, एक तरह का मैगजीन है, आप ये मान के चलिए। उसके अंदर में जो भी इतिहासकार अलग अलग विचारकों को जो अपना उन्होंने टिप्पणी किया उसको हम यहाँ पे स्टडी करते हैं। दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। कुछ टाइम में Exam की भी डेट आ चुकी है आपके, तो Exam भी होने वाला है। तो कुछ अगर डाउट हो, कहीं पे कुछ कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इवन अगर आपको WhatsApp ग्रुप से जुड़ना है तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं लिंक दे दूंगा, वहां से आप डायरेक्टली Join कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं सबाल्टर्न, अगर सबाल्टर्न अध्ययन की बात करूँ तो सबाल्टर्न क्या एक तरह का पत्रिका है और इसमें भारतीय राष्ट्रवाद का विस्तृत व्याख्या किया गया, ठीक है। जो भारतीय राष्ट्रवाद है उसको बहुत डिटेल में बताया गया। सबाल्टर्न के अंदर में एक विचारक आते हैं रणजीत गुहा करके, ठीक है, रणजीत गुहा करके आते हैं, ठीक है। उन्होंने भारतीय राष्ट्रवाद को बताया। भारतीय राष्ट्रवाद को किस तरह से बताया इसके बारे में अगर मैं बात करूं तो रणजीत गुहा कहते हैं कि भारतीय राष्ट्रवाद लंबे समय तक एक कुलीनता के दबाव में रहा। कुलीनता क्या मतलब एक ऊंचा तबके के दबाव में रहा भारतीय राष्ट्रवाद, ये रणजीत गुहा का कहना था। साथ साथ में रणजीत गुहा ये कहते हैं कि भारत राजनीतिक से जनता के अनुपस्थित अनु मतलब अब्सेंट थे, जो जनता मेन कोर भारतीय थे वो भारतीय राजनीतिक में थे ही नहीं, ये रणजीत गुहा का मानना था, ठीक है। इस लाइन को अगर डिटेल में हम समझें तो भारतीय जनता जो मतलब मेन कोर भारतीय, ठीक है, वो भारतीय राजनीतिक में अनु अनुपस्थित थे, ठीक है, मतलब अब्सेंट थे, वो छुट्टी पे थे, मतलब वो थे ही नहीं भारतीय राजनीतिक में। वो कुछ लोगों का, गिने चुने लोगों का, कुलीन वर्गों का, ठीक है, राष्ट्रवाद था, राजनीतिक था, ये मानकर रणजीत गुहा चलते हैं। साथ साथ में वो ये कहते हैं कि राष्ट्रवादी, उपनिवेशवादी और मार्क्सवादी की आलोचना करी उन्होंने, ठीक है, जो मतलब राष्ट्रवादी जो भी विचारक थे, उपनिवेशवादी विचारक थे, मार्क्सवादी थे, उन सभी की आलोचना यहाँ पर सबाल्टर्न के द्वारा किया गया। आगे मैं बात करूं तो निम्न वर्ग, जो निम्न वर्ग था, जो नया वर्ग उत्पन्न हुआ, निम्न वर्ग समूह को समझने का प्रयास नहीं किया गया, ये रणजीत गुहा कहते हैं, ठीक है, कि उन निम्न वर्ग की जरूरत क्या है, डिमांड क्या है, मांग क्या है, इसको समझने का प्रयास किया ही नहीं गया। जो कुलीन वर्ग था, जिस जो जिसकी मांग थी उस मांग को थोपा गया, ठीक है। जैसे एक एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ तो कई बार क्या होता है कि एक गरीब, जैसे आप मान लो मोदी जी एल आई सी बेच रहे हैं, ठीक है, या फिर कोई दूसरी कंपनी बेच रहे हैं, ठीक है, और हमारी जो पॉलिटिकल पार्टी है उसको बहुत ज़्यादा बड़े तौर पर दिखाता है कि उसने ये कर दिया, उसने ये कर दिया, पर जो निम्न वर्ग है, जो बहुत निम्न वर्ग, उसको उसकी ज़रूरतें क्या हैं उस चीज़ को ध्यान नहीं देते, ठीक है। अब मोदी जी अगर मान लो पाकिस्तान से व्यापार नहीं कर रहे, ठीक है, तो महबूबा मुफ्ती कह रहे होते कि व्यापार नहीं कर रहे, आप बातचीत नहीं कर रहे, बातचीत करना चाहिए आपको, ये करना चाहिए। पर जो गरीब लोग हैं, जो आपका, अगर आप कश्मीर के नेता हो या फिर कहीं के भी हो, अगर उसका क्या जरूरत है आप उसके बारे में कभी डिस्कस ही नहीं करते, ठीक है। तो यहाँ पर रणजीत गुहा यही कहते हैं कि निम्न वर्ग को समझने का प्रयास किया ही नहीं गया, उसकी क्या जरूरतें थी ये प्रयास किया ही नहीं गया, अपनी जरूरतों को थोपा गया। अब महबूबा मुफ्ती की जरूरत है कि वो पाकिस्तान से बात करवाए, ठीक है, तो वो अपनी जरूरत क्या कर रही है, लोगों पर थोप रही है कि ये हमारी जरूरत है, ठीक है, इस तरीके से ये चीजें देखी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर रणजीत गुहा यही कहती है।
यहाँ पे साथ साथ में ये कहा जाता है किसान और आदिवासी जो वर्ग के लिखे गए इतिहास थे उसकी आलोचना करी, ठीक है। मतलब जिस तरीके से किसान और आदिवासी लोगों का जो इतिहास लिखा गया, ठीक है, वो सही नहीं था और लोगों के अंदर में सही चीज़ें नहीं आती थी, ठीक है, उसको पढ़ने के बाद वो रंजित हुआ, यहाँ पे ये भी कहते हैं। यहाँ पे अगले विचारक आते हैं ज्ञानेंद्र पांडे, ठीक है, पांडे जी आते हैं, ठीक है, ज्ञानेंद्र पांडे। आप अगर बुक पढ़ोगे अपने ना तो ये सारे आपको बुक के अंदर ही में मिलेंगे, बुक से ही उठाए गए हैं, कोई बाहर से किसी चीज़ की हेल्प नहीं ली जा रही है, डोंट वरी, ठीक है। तो आप बुक पढ़िए, बुक के अंदर में से, इसलिए मैं बुक का ही पीडीएफ यूज कर रहा होता हूँ। ज्ञानेंद्र पांडे आते हैं, ज्ञानेंद्र पांडे कहते हैं कि अवध के अंदर में किसान आंदोलन हुआ, ठीक है, और किसान आंदोलन असहयोग आंदोलन से पहले हुआ, ठीक है। अवध के अंदर में किसान आंदोलन हुआ और किसान आंदोलन असहयोग आंदोलन से पहले हुआ और असहयोग आंदोलन से ज्यादा स्वतंत्र रूप से उसकी उत्पत्ति हुई, उदित हुआ, मतलब वो बढ़ चढ़कर स्वतंत्र रूप से आगे बढ़ा, ठीक है, ये कहते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने ये टारगेट करने की कोशिश की ज्ञानेंद्र पांडे जी ने कि जो असहयोग आंदोलन था वो स्वतंत्र आंदोलन नहीं रहा, ठीक है, स्वतंत्र नहीं था, मतलब एक तरह से ना वो उसके ऊपर दबाव था कि इस तरह से नहीं इस तरह से चलना है, वो दबाव में आंदोलन पूरा हो रहा था, ये ज्ञानेंद्र पांडे कहते थे, ठीक है। वहीं पे शाहिद आमीन करके, ठीक है, एक और विचारक आते हैं आमीन करके, ठीक है, वो सबाटन अध्ययन के थ्रू, तो यहाँ पे शाहिद आमीन कहते हैं कि गांधीवादी जो विचारधारा थी, ठीक है, इसका मिसयूज किया गया, ठीक है, दबाव मतलब गांधीवादी जो विचारधारा था उसका मिसयूज किया गया, मतलब किस तरह से, जैसे एक तरह की गांधीवादी विचारधारा बहुत लोकप्रिय विचारधाराओं में से आती है, विचारधाराओं में आती है, ठीक है, क्योंकि अंग्रेजों में इस विचारधारा का खौफ था, गांधी जी का खौफ था, लोग उसके डरते थे कि गांधी जी मतलब डर, ठीक है, ये था शाहीन आमीन के अनुसार। और ये कहते हैं कि गांधी जी के अंदर में एक जादुई शक्ति थी, ठीक है, जिसका मिसयूज किया गया अलग अलग चीज़ों के अंदर में, जैसे गाय गौ रक्षा के ऊपर में, ठीक है, अलग अलग मुद्दों को अपने गांधी जी के नाम पर सीधा किया गया, अपना उल्लू सीधा किया गया, ये आमीन कहते हैं, ठीक है। कहते हैं जैसे जो चोरा चोरी 1922 में जो घटना हुई चोरा चोरी के अंदर में, जिसमें पुलिस थाने को आग लगा दी गई थी, ठीक है, तो वहां पर कुलीन वर्गों का विरोध निम्न वर्गों की स्वतंत्र रूप से दिखती है, मतलब जो कुलीन वर्ग थे तो वो थोड़ा सा उनका विरोध हुआ, निम्न वर्ग वहां पर थोड़ा खुलकर सामने आते हैं, ठीक है, ये चीजें वहां पे गांधी जी की ये अमीन बहुत तारीफ करता है। रीजन क्या होता है कि गांधी जी निम्न वर्गों को बहुत खुलकर सपोर्ट करते हैं, हरिजन आंदोलन जैसे जैसे चल रही थी चीज़ें, तो गांधी जी के अंदर में वो चीज़ें दिखती हैं वहाँ पर कि गांधी जी निम्न वर्गों को खुलकर बाहर ला रहे थे, ठीक है, वो भी उसके अंदर में पार्टिसिपेट करे निम्न स्वतंत्रता आंदोलन के अंदर में, राष्ट्रवाद के अंदर में, निम्न वर्ग के अंदर में भी राष्ट्रवाद की भावना जागृत हो, गांधी जी ये चाहते थे, ये ऐसा आमीन जी का कहना है, ठीक है, शाहिद आमीन का। अगर मैं आगे मैं बात करूं तो आगे हमारा अगला टॉपिक आ जाता है कुछ अन्य दृष्टिकोण को लेकर, ठीक है, जो अलग अलग दृष्टिकोण आए उनका क्या कहना था इसके बारे में बात करूं तो यहाँ पे आते हैं सी ए बैली करके एक आती हैं विचारक आते हैं, ठीक है, सी ए बैली।
ठीक है, सी ए बैली करके आते हैं, ये कहते हैं कि जो भारतीय राष्ट्रवाद पूर्ण रूप से आधुनिक उत्पाद नहीं था। ठीक है, जो कहते हैं ना कई बार ये कहा गया उपनिवेशिक उपनिवेशिक के द्वारा, ठीक है, उपनिवेशिक दृष्टिकोण के द्वारा कि जो भारतीय राष्ट्रवाद क्या है वो एक आधुनिक है, मतलब अभी नया नया आया है, कोई जरूर वो पुराना नहीं है, ऐसा मानना था उपनिवेशवादियों का। पर यहाँ पे सी ए बेली जो आती हैं वो कहते हैं भारतीय राष्ट्रवाद पूर्ण रूप से आधुनिक उत्पाद नहीं था। उनका ये कहना था कि भारतीय राष्ट्रवाद की अगर हम बात करें तो इसका निर्माण क्षेत्र क्षेत्रता, ठीक है, जो क्षेत्रीय स्तर पर क्षेत्रीयता, नैतिकता शासन, सार्वजनिक नैतिकता के विषय में पहले से ही मौजूद था और इसके कण कण में भारतीय राष्ट्रवाद था, ये उनका मानना था। बैली कहती है कि क्षेत्रीय देशभक्ति की खोज जो उपनिवेशित, जो उपनिवेशवाद, मतलब क्षेत्रीय देशभक्ति की अगर बात करो, क्षेत्रीय देशभक्ति की हम जब बात करते हैं तो उपनिवेशिक स्तर पर जब उपनिवेशवाद बहुत अपने अंतिम चरण पर था, मतलब पूरे एकदम चरण पर था, तब से ही मतलब भारतीय राष्ट्रवाद का निर्माण हो रखा था और भारतीय राष्ट्रवाद सभी के अंदर में मौजूद था और वहां पे योगदान दिया। इसका अलग अलग जैसे देशभक्ति, जैसे भारत की मातृभूमि को बांधने वाली जो देशभक्ति थी वो सत्रहवीं शताब्दी से ही मौजूद थी, ठीक है, ये सी ए बैली कहती हैं। ठीक है, साथ साथ वो कहते हैं कि भाषा, धर्म और आर्थिक रूप से जोड़ने वाली जो एकीकरण थी वो देशभक्ति थी, जो लोगों को जोड़ती थी भाषा के आधार पर, धर्म के आधार पर, आर्थिक एकीकरण के आधार पर जो जोड़ती थी वही देशभक्ति थी, वही राष्ट्रवाद था, ये सी ए बेली का मानना था। ठीक है, यहाँ पे साथ साथ कहते हैं राजस्थान राजस्थान और मध्य भारत के अंदर में जो मुगलों का विरोध हुआ, ठीक है, वो राजपूती एकता, ठीक है, जो राजपूती देशभक्ति को जन्म दिया वही राष्ट्रवाद था। ठीक है, जब जब आपने पढ़ा होगा पद्मावती वाला, जब आप मूवी देखकर आओगे, पद्मावत मूवी देखोगे तो आपका अंदर से खून खोलेगा। अभी पृथ्वीराज, सम्राट पृथ्वीराज जो मूवी आई है, अगर आप उसको देख कर आओगे, उसके बारे में पढ़ोगे तो अंदर से खून खोलेगा। जो वो फीलिंग है ना, वही राष्ट्रवाद है, वही देशभक्ति है, वो यहाँ पे ये कहती हैं। जब जहाँ पर आपको फील हो कि हम कुछ भी कर गुजरे देशभक्त के लिए, देश के लिए, वही राष्ट्रवाद है, यहाँ पर ये बोला गया है। ठीक है, समझ में आता है। वहाँ पे एक अलग विचारक आते हैं, आगे एक और विचारक आते हैं जिनका नाम है रजत राय। ठीक है, रजत रजत राय करके एक और विचारक आते हैं यहाँ पे सी ए बैली के बाद। ये भी कहते हैं कि उन इतिहासकारों की इन्होंने आलोचना करी जो राष्ट्रवाद को पूर्ण रूप से आधुनिक उत्पाद मानते थे और यूरोपियों की देन मानते थे। ठीक है, इन्होंने उसकी आलोचना करी। इनका मानना था कि भाई राष्ट्रवाद जैसी जो चीजें थी हमारी सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक बंधनों का जिक्र करते हैं और कहते हैं कि साझा संस्कृति मानसिकता को जन्म दिया गया। ठीक है, ये अद्भुत अद्भुत समुदाय का निर्माण किया। ठीक है, और राष्ट्रवाद जैसी जो चीजें थी वो पहले से ही थी। यहाँ पे कहते हैं कि इस समुदाय ने हिंदू मुस्लिम दोनों को दोनों में शामिल था। ऐसा नहीं था कि राष्ट्रवाद जैसी जो भावनाएं थी वो सिर्फ हिंदुओं में ही है या मुस्लिमों में नहीं है या मुस्लिम दुश्मन है या हिंदू दुश्मन है। ठीक है, इन्होंने बोला दोनों में शामिल थी। ये सब चीजें बोलने का मेन रीजन क्या था कि अंग्रेजों का एक नीति थी फूट डालो राज करो वाली। ठीक है, तो उसके कारण से यहाँ पे कहते हैं कि भैया अंग्रेज तो ये दिखा रहे हैं कि मुसलमानों में राष्ट्रभक्त नहीं है, राष्ट्रवाद नहीं है, पर दोनों के अंदर में राष्ट्रवाद है। यहाँ पर ये चीज़ें यहाँ पे उन्होंने साफ किया, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरह से ये वाला चैप्टर है, इस तरह से आगे बढ़ता है और ये पूरा यहाँ पे खत्म होता है। थोड़ा सा मैं आपको सजेस्ट ये करूंगा कि एक बार आप रफली स्टडी कर लीजिएगा, चैप्टर क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लास्ट वाला लेसन को भी जरूर पढ़िएगा जिससे आपको चीज़ें क्लियर हो, ठीक है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। अगर मैं इस वीडियो के क्वेश्चंस की बात करूँ, जो यहाँ पे आपका क्वेश्चंस आते हैं, क्या क्वेश्चंस पढ़ने हैं, अगर मैं उसके बारे में बात करूँ तो दो सेकंड टाइम लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चंस, तीन क्वेश्चंस बनते हैं। पहला क्वेश्चन तो आता है कैम्ब्रिज स्कूल और भारतीय राष्ट्रवाद के विचारों को व्याख्या करने को लेकर, ठीक है। कैम्ब्रिज स्कूल ने क्या कहा भारतीय राष्ट्रवाद को लेकर, ठीक है। उसके ऊपर आ जाता है कि भारतीय राष्ट्रवाद को लेकर कैम्ब्रिज स्कूल का क्या मानना था वो बता दो। तो जो मैंने कैम्ब्रिज स्कूल का पढ़ाया था ना, वो आप यहाँ पे बता दोगे। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि भारतीय राष्ट्रवाद की जो परिघटना थी निम्न वर्गीय इतिहासकारों ने किस प्रकार से देखा, जो मैंने बताया ना सी ए बेली के द्वारा, रजत राय के द्वारा, ठीक है, तो उन्होंने किस प्रकार से देखा वो आप ना डिटेल में अगर आप पढ़ोगे थोड़ा सा बुक को तो आपको वहां से आइडिया मिल जाएगा, ठीक है, तो वो वहां पे डिटेल में आप बता सकते हो, ठीक है। तीसरा जो क्वेश्चन बनता है यहाँ पर भारतीय राष्ट्रवाद के बारे में सी ए बेली, जिसके बारे में भी मैं बता रहा था, रजत राय के विचारों को, मतलब ये दोनों क्वेश्चन ऑलमोस्ट सेम ही है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों क्वेश्चंस को मिलाकर आप कर सकते हो, आंसर सेम ही बनना है, ठीक है, तो आप उस तरह से कर सकते हो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है, आपको अगर वीडियो समझ में आ रही है, ठीक है, MA History के अगर वीडियो और भी आगे चाहते हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और दोस्तों सब्सक्राइब के बगल में एक ज्वाइन का बटन आता होगा, ठीक है, जहाँ पे आप छोटा सा उनतीस रुपये का पेमेंट करके आप हमें ज्वाइन भी कर सकते हो, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है कि हाँ हमारे पास इतने सब्सक्रिप्शंस हैं, ठीक है, इतने स्टूडेंट्स हैं जो सपोर्ट कर रहे हैं, जिससे जो वर्क है, जो टीम हमारा है वो अच्छे से कर पाती है, ठीक है, थोड़ी सी टीम को भी हेल्प होती है। तो फ्रेंड्स अगर आप कैपेबल हैं उनतीस रुपये के लिए तो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.